नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me saheli पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल वीडियो लेके आई हूँ। जो कोई हमारे नए दोस्त है वो पहली बार ये वीडियो को देखेंगे, और जो हमारे रेगुलर दोस्त है, जो हमारे हर वीडियो को देखते हैं, वो ये वाले वीडियो को इस तरीके के रेसिपी को पहले भी देख चुके होंगे। तो ये है दोस्तों पारिजात, जिसे हरसिंगार भी बोलते हैं। आपके यहाँ इसे क्या बोला जाता है ज़रूर से बताइएगा। तो यहाँ पर पारिजात के फूल जो हैं खिलने के बाद ये नीचे ही गिर जाता है। तो दोस्तों या ये पहले आप लोग देख के अच्छे से पहचान जाएं कि इसे पारिजात, हरसिंगार, सिउली और nightjasmine के नाम से जाना जाता है। उसके बाद ही आप इस रेमेडी को बनाएंगे। तो इसमें से हमें चाहिए होगा फूल और पत्तियां। आज मैं फूल और पत्तियों दोनों का इस्तेमाल करके आपको बहुत ही खास रेमेडी बनाऊंगी, जो कि आपके दो जोड़ों के दर्द हो, कमर के दर्द हो, घुटने के दर्द हो, सारे ही दर्द को ये ख़त्म करेगा तेल। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इतना सा हमें फूल मिल गया, नीचे से उठा के लेके आई हूँ। आप यदि ज़्यादा बनाना चाहेंगे, जैसे एक लीटर तेल बनाना चाह रहे हैं या हाफ लीटर तेल बनाना चाह रहे हैं, तो आप थोड़ा सा जो फूल है इसका ज़्यादा भी बढ़ा के ले सकते हैं। ये जो फूल है आपको साल भर नहीं मिलेगा, बस अक्टूबर और नवंबर दो महीना ही आपको ये वाले फूल मिल जाते हैं, और दिसंबर में एक आध एक आध आपको मिल सकते हैं फूल। लेकिन इसका जो पत्तियां हैं दोस्तों वो आपको साल भर मिलेंगे। यदि आपको पत्तियों से तेल कैसे बनाते हैं आपको उसका वीडियो चाहिए होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन आज वाले जो तेल मैं बना के दिखाऊंगी दर्द रोधक, उसमें फूल और पत्तियां दोनों का इस्तेमाल करूंगी। तो ये वाला जो तेल है और भी ज़्यादा पावरफुल बन के तैयार होगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, पारिजात यानी हरसिंगार के फूल को अच्छे से पहले धो के साफ़ करेंगे। ये देखने में ज़्यादा कितना ज़्यादा सुंदर है उतना ही ज़्यादा इसमें औषधीय गुण है। यदि आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा पिंपल हो रहे हैं, दाग धब्बे हो रहे हैं और चेहरे का जो चमक है वो खो गया है, ग्लो खो गया है, चेहरा जो है डार्क होना शुरू हो गया है, आपके रंग सांवले में एक होता है ना निखरा हुआ निखार रहता है चेहरे पर, यदि आपको आपके चेहरे से निखार खो गए हैं दोस्तों, तो ये पारिजात के जो फूल है इसका फेस पैक बना के आप अपने चेहरे पे लगा सकते हैं, हाथ पैरों पे लगा सकते हैं। इसका क्रीम कैसे बनाया जाता है उसका मैं वीडियो शेयर की हुई हूँ, आप लोग चाहे तो हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। और आप लोगों को यदि वीडियो चाहिए होगा तो कमेंट कीजिएगा। मैं एक वीडियो के अंदर ही आपको पाँच से छः वीडियो के बारे में बता देती हूँ, जो कोई नए हैं उनके लिए थोड़ा सा सुविधा हो जाए।
दोस्तों, ये फूल जो है नीचे से उठा के लाया गया है, तो साफ़ सफाई का आपको बराबर से ध्यान देना होगा, अच्छे से इसको साफ़ करना होगा। वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें, यदि वीडियो स्किप करेंगे तो आप कुछ भी समझ नहीं पाएंगे। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और अपने जानने वाले में वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। हो सकता है वो भी दर्द से परेशान हो, उनके यहाँ भी कोई बूढ़े बुजुर्ग बुजुर्ग हों जिनको कि घुटनों में, हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता हो, तो आपके माध्यम से वो भी ये वाले तेल को बना के रख सकेंगे। और ये जो तेल है ये आजमाया हुआ नुस्खा है। जैसे कि गांव घर के तरफ ज़्यादातर वैद्य हकीम को नहीं दिखाते हैं, डॉक्टर को नहीं दिखाते हैं, इसी तरीके से घरेलू नुस्खे से ही छोटा मोटा जो दर्द होता है, चोट होता है, सूजन होता है, पैरों के मोच होते हैं, उसको घर के ही नुस्खे से उसको सुलझाया जाता है। उसके बाद यदि ना ठीक हो तो वो लोग डॉक्टर के पास जाते हैं। तो ये घर का नुस्खा है जो हमारे नानी दादी घर में बना के ही यूज करती थी। तो आप लोग बिना संकोच किए हुए आप हमारे सारे ही रेमेडीज़ को देख के और नुस्खा आजमा सकते हैं अपने घरों में। फूल को पानी में डालने के बाद हल्के हाथों से आप ऊपर ऊपर से उठा ले, जो इसमें धूल मिट्टी होगा वो नीचे पानी में बैठ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए फूल कुछ इतना एक मुट्ठी के करीब मैं फूल ली हूँ, क्योंकि जो तेल बनाएंगे बहुत ज़्यादा नहीं बनाएंगे, सौ एम एल के करीब तेल बना के आपको दिखाऊंगी, सिर्फ आपको तरीका बता रही हूँ, आप ज़्यादा बना के रख सकते हैं। अब साथ में ही हम लोग लेंगे पारिजात के कुछ पत्तियाँ। तो पत्तियाँ भी एक मुट्ठी के करीब लेंगे और पत्तियों को भी सेम तरीके से साफ करके पहले धो लेना है। यदि पत्तियाँ और फूल में पानी लगा रह जाए, जो आप अभी साफ़ कर रहे हैं पानी लगा रह जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जब आप तेल बनाएंगे तो उसमें यदि आप तेल को पका रहे हैं और आपको लगे कि तेल बहुत माने जल्दी से पक गया है, बहुत ज़्यादा डार्क होने लगा है, तो आप वहाँ पर चाहें तो उसमें थोड़ा सा यानी आधा कप के जितना तेल के साथ पानी भी डाल के उसको पका सकते हैं। उससे क्या होगा, आपके तेल जो है समय लेके पकेगा और उसमें बिल्कुल भी जला हुआ वो तेल नहीं बनेगा। जब तक ये पत्तियाँ पकेंगे साथ साथ में, पकने के बाद वो पानी जो रहेगा एक्स्ट्रा वो भी पक के जल जाएगा। यदि आपको ऐसा लगे तो आप बर्तन बहुत ज़्यादा पतला ले लेंगे तो आपके साथ ये हो सकता है। यदि मोटे तल्ले का बर्तन लेंगे तो आपका तेल बिना पानी का ही एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगा। तो सारे पत्तियों को हमें धो के निकाल लेना है। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर पत्तियों को छोटे-छोटे टुकड़े में पहले हाथों से तोड़ लीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से खलबट्टे में डाल के बहुत अच्छे से कूट के थोड़ा सा बारीक कर लीजिएगा, जिससे कि इसका जो रस है वो रस अच्छे से निकल जाए। इसका तेल बनाएंगे हम लोग, तो जितना अच्छा से आप लोग कूट के सामग्री ऐड करेंगे तो जैसे वो पकेगा उसका सारा जो गुडनेस है वो तेल के अंदर आ जाएगा और बहुत अच्छा आपका तेल बनके तैयार होगा। इसको आप कोई भी छोटा मोटा यदि जो आप लोग बहुत बच्चे खेल कूद के आते हैं बाहर से तो उनके पैर में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। यदि हम लोग घर में बहुत ज़्यादा किसी दिन काम कर लेते हैं तो हम लोगों के हाथ पैर में, कमर में दर्द होने लगता है। तो ये वाला जो तेल है दोस्तों, आप किसी भी तरह के दर्द पे लगा सकते हैं। बच्चे भी यदि खेल के आ रहे हैं बाहर से तो उनके भी पैर में आप ये वाले तेल से मसाज करके देखिए, बहुत ही उनको आराम मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए पत्तियों को बहुत अच्छे से कूट ली हूँ। अब क्या करेंगे कि इसको निकाल लेना है हमें दूसरे बर्तन में। यदि कूटते आपको ना बने तो आप इसमें एक आध चम्मच पानी भी डाल के अच्छे से पत्तियों को कुछ इस तरीके से कूट लीजिएगा। आप चाहें इसको मिक्सर जार में पीसना तो पीस सकते हैं, लेकिन इस टाइप का जो तेल होता है उसको जब हम लोग खलबट्टे में या सिलबट्टे पे पीस के बनाते हैं तो वो ज़्यादा गुणकारी बनता है। अब साथ में हम लोग फूल को भी डाल के बहुत अच्छे से इसी तरीके से कुचल लेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो फूल है वो भी हल्का हल्का सा आपको क्रश करना है। हल्का सा दबाएंगे तो सारे फूल का जो रस है, जूस है, वो अच्छे से निकल जाता है और तेल का भी कलर बहुत ही प्यारा आएगा। तो अभी देखिए फूल को भी अच्छे से कुचल ली हूँ। अब इसको निकाल लेना है दूसरे बर्तन में। आप लोग पूरा स्टेप बाय स्टेप देखिए, बहुत ही आप लोगों को ये जो तेल है फ़ायदा पहुँचाएगा। आप लोग सोच रहे होंगे एक बार एक बात को बार बार बोलती है, तो इसके लिए बोलती हूँ कि आप लोग उत्साहित हो और इस रेमेडी को अपनाएं, बना के देखें, घर में रखें। बहुत कोई क्या होता है, वीडियो तो देखते हैं लेकिन बनाने के आस्कत से चीज़ों को ट्राई नहीं करते हैं। दोस्तों ज़रूर से ट्राई किया करें यदि आपके यहाँ दिक्कत है तो। अब यहाँ पर लेना हमें एक इंच अदरक का टुकड़ा। अदरक को अच्छे से धो के साफ़ सुथरा कर लीजिए। उसके बाद जो इसका ऊपर वाला स्किन है, छिलका है, उसको हम लोग हटा देंगे। उसके बाद अदरक को बारीक बारीक इस तरीके से काटेंगे। अदरक का इस्तेमाल कैसे करेंगे वो भी आप लोग वीडियो में देखिएगा पूरा। वीडियो को लाइक ज़रूर किया करेंगे दोस्तों, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे भी आपके साथ बहुत ही ज़्यादा यूजफुल gharelu nuskhe शेयर करूंगी, तो आप हमारे सारे ही वीडियोस को देख पाए। इसके लिए बेल आइकन जो छोटा सा घंटी है ना, उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, दबा लीजिएगा, तभी हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। इसमें डाली हूँ चार से पाँच कले लहसुन का और एक प्याज डालेंगे छोटे साइज का। तेल मैं कम बना रही हूँ तो चीज़ें कम ऐड कर रहे हैं, आप ज़्यादा तेल बनाएंगे तो आप चीज़ें ज़्यादा करके डाल लीजिएगा। ये सौ एम एल तेल के हिसाब से मैं बना रही हूँ, तो आप पाँच सौ एम एल यदि तेल ले रहे हैं तो उसके हिसाब से पाँच गुना कर लीजिएगा। अब आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब ये सारे चीज़ों को फिर से खलबट्टे में डालेंगे और इसको भी कूटेंगे। जितना ये बारीक कूट सके उतना अच्छे से इसको कूट के और बारीक कर लेंगे। इससे क्या होगा, इसका जो रस है वो बहुत अच्छे से निकल जाएगा और हमारा तेल बहुत ही अच्छा बनेगा। देखिए कुछ इस तरीके से दबाएंगे तो बहुत अच्छे से ये भी क्रश हो जाता है।
अब इसको भी हम लोग फूल के साथ ही निकाल के रख लेंगे। बहुत अच्छे से कूट गया है, देख पा रहे हैं। और ये वाले तेल को आप जब तक चाहे स्टोर भी करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। यदि आप अच्छे से इसको पकाएंगे, बिल्कुल भी इसमें नमी ना रहे, कच्चापन ना रहे, तो फिर आपके तेल जो है लंबे समय तक सही रहेंगे। और यदि आप हड़बड़ा के वीडियो को भगा भगा के देखेंगे, तेल बनाने का तरीका अच्छे से नहीं समझ पाएंगे, तो फिर हो सकता है कि आपका तेल कुछ ही दिनों में ख़राब हो जाए। तो अभी इसके साथ कुछ और चीज़ें हम लोग डालेंगे जो कि दर्द निवारक होता है। ये है एक छोटा चम्मच, जो टीस्पून होता है ना छोटा वाला, उससे एक चम्मच डालना है इसमें अजवाइन। अजवाइन में भी बहुत अच्छा गुडनेस है जो कि हमारे दर्द को, सूजन को, दर्द वाले जगह में जो सूजन हो जाता है उसको कम करता है। ये है मेथी दाना। मेथी दाना भी दर्द रोधक होता है, तो एक टीस्पून मेथी दाना भी लेंगे, जो सबसे छोटा वाला चम्मच होता है उससे। जो घर का चम्मच है तो आप तो देख ही पा रहे हैं कि कितना इसमें डाला जा रहा है। तो इतना ही इतना ही आप 100 एम एल तेल में डालिएगा। अब साथ में डालेंगे इसमें कलौंजी। कलौंजी इतना ज़्यादा अच्छा होता है, इतना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, आपके किसी भी दर्द को, कहीं भी आपके बॉडी में दर्द है तो ये कलौंजी जो है, कलौंजी का तेल यदि आप लगाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुंचता है। आप अपने डाइट में यदि कलौंजी को शामिल करते हैं, जैसे कि सब्जी वगैरह के तड़के में कलौंजी मेथी का आप करते हैं सेवन, तो भी आपके जो दर्द है उसमें बहुत ही ज़्यादा राहत मिलता है। तेल बनाने के लिए यहाँ पर मैं लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ। दोस्तों यदि आपके पास लोहे की कढ़ाई है तो आप लोग लोहे की कढ़ाई में ही इस टाइप के तेल बनाएं। इसमें जो आयरन का भरपूर मात्रा है वो हमारे तेल के अंदर आ जाता है और तेल को और भी ज़्यादा पावरफुल बना देता है। और यदि आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो फिर जो कढ़ाई है आप उसमें बना सकते हैं। तो सारे फूल को और जो प्याज लहसुन जो कुछ भी कूट के रखी हूँ पहले इसमें सारे चीज़ को डाल देंगे लोहे की कढ़ाई में। आप जो तेल बनाएंगे हम लोग, वो तेल क्या चीज़ का तेल लेना है जो कि ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो सबसे पहले इसमें डाल देंगे हल्दी। तो जितना मात्रा में सारे चीज़ इसमें डाला गया, जैसे कि अजवाइन और मेथी, उतना ही मात्रा में इसमें हल्दी का पाउडर डालेंगे। यदि आपके पास कच्ची हल्दी है दोस्तों तो कच्ची हल्दी को भी आप कूट के, जैसे अदरक को हम लोग कूटे हैं बिल्कुल वैसे ही कूट के इसमें डालिएगा। और यदि कच्ची हल्दी नहीं है तो आप इस टाइप से पाउडर वाला हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी वाला दूध यदि पीते हैं हम लोग तो देखते हैं दर्द में कितना ज़्यादा राहत मिलता है, तो यहाँ पर हल्दी ज़रूर से डालिएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसमें तेल, आप यदि आपके पास तिल का तेल है तो आप तिल का ही तेल डालिए, उससे बहुत अच्छा आपका तेल बन के तैयार होगा।
और यदि तिल का तेल नहीं है तो आप इसमें सरसों का तेल डाल सकते हैं। इसमें आप नारियल का तेल छुड़ा के आप सरसों का या तिल का तेल डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं तिल का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ और चाहे तो आप आधा तिल और आधा सरसों का तेल दोनों मिक्स करके भी बना सकते हैं। सरसों के तेल भी गर्म होते हैं और तिल के तेल भी सेम गर्म होता है। तो दर्द के लिए गर्माहट चाहिए। यदि गरम गरम चीज़ें उसमें लगाते हैं, तेल को भी गरम करके लगाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। अब साथ में जो पत्तियाँ कूट के रखे थे उसको भी अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे तेल के साथ। अब इसको चूल्हे पर चला चढ़ा के और लगातार चलाते हुए तेल को पकाना है। ध्यान रखिएगा, आँच बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है। शुरू से ही लेके आपको जब तक तेल तैयार हो तब तक आँच को कम ही करके अच्छे से इसको चलाते हुए पकाइएगा। और जब भी आप तेल बना रहे हैं तो थोड़ा सा भारी तले का बर्तन का इस्तेमाल कीजिएगा। जो कढ़ाई मोटा वाला होगा ना उसका इस्तेमाल कीजिएगा, जिससे कि तेल बहुत अच्छे से बने, ये बिल्कुल भी जले ना। और यदि आप पतले बर्तन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पाँच से छः चम्मच के जितना पानी डाल दीजिएगा, तो आपके तेल बहुत अच्छे से बनेंगे। और इसको इतना देर पकाना है कि जो इसमें चीज़ें पत्ती वगैरह फूल जो कुछ है वो सारे का जो कलर है वो चेंज हो जाना चाहिए। और तेल एकदम से पारदर्शी आपको लगने लगेगा। जैसे अभी लग रहा है ना गाढ़ा गाढ़ा सा एकदम जेल के जैसा, वो नहीं लगेगा। जब तेल पक जाएगा तो तेल एकदम अलग हो जाएगा। जैसे हम लोग घी को बनाते हैं ना उस तरीके से तेल के साथ भी होगा। जो ये काल पत्ती सब है काला काला होके नीचे बैठ जाएगा और तेल जो है ऊपर आ जाएगा। तो इसको पकाने में कम आंच पे कम से कम 10 मिनट, 12 मिनट, 15 मिनट आपको समय लग जाएगा। लेकिन इसको लगातार चलाते रहिएगा, ज़रा सा भी छोड़ना नहीं है। ये कितना भी पुराना घुटनों का दर्द है, कमर का दर्द है, उसको ख़त्म करता है दोस्तों। और इसके साथ साथ आप पारिजात के यदि काढ़ा का भी सेवन करते हैं तो और भी ज़्यादा ये गुणकारी बन जाता है। जो आप खाते हैं वो लगाते हैं तो और भी ज़्यादा फ़ायदा करता है। अभी सर सर्दी की शुरुआत हो चुकी है, अब घर घर में जहाँ देखो खांसी सर्दी का ही देखने को मिलेगा। तो आप लोग पारिजात के पत्तियों से, पारिजात के फूलों से काढ़ा बना के पी सकते हैं। आप लोगों को बनाने नहीं आता है काढ़ा तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आप लोगों के साथ ज़रूर से शेयर करूंगी। तो आप एक बार देख के समझ जाएंगे ना तो बार बार ये औषधीय पत्तियों को, आप फूलों का इस्तेमाल ज़रूर से आप करेंगे। बहुत सारे दोस्त अभी तक आप जाने भी नहीं होंगे कि इसके पत्ती और फूलों से ये सब भी बनाया जाता है। हर कोई इसके समझ रहे होंगे कि ये हमारे आंगन के शोभा बढ़ा रहे हैं और ये फूल जो है पूजा के ही काम में आए आते हैं। कौन किन किन दोस्तों को पहले से मालूम नहीं था कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। अब देखिए ये पत्ती का जो कलर है ये चेंज हो गया। तो अभी कर देंगे गैस को बंद और तेल को बहुत अच्छे से ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसको कपड़े के मदद से छान के तेल को और अलग निकाल लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद तो अभी के समय में गैस को बंद कर दीजिए। तेल अच्छे से ठंडा हो गया, इसको बारीक वाले कपड़े से छान के अलग कर ली हूँ। तेल बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ है, आप लोग देख पा रहे हैं। अब लगाना कैसे है, जो दर्द वाला जगह है जिस हिसाब से आपको, जैसे कमर में दर्द है उसके हिसाब से आप एक चम्मच दो चम्मच तेल अलग ले लीजिएगा, उसको हल्का सा गुनगुना गर्म कर लीजिएगा और बाकी के तेल को आप कांच के शीशी में बंद करके रखिएगा दोस्तों। और जब भी आपको तेल का मसाज करना है तो तेल को पहले हल्का गुनगुना गर्म करके उसके बाद दर्द वाले जगह पे धीरे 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 से थोड़ा सा टाइम देके मसाज कीजिएगा और हो सके तो कोई भी सूती कपड़ा से उस जगह को अच्छे से लपेट के बांध दीजिएगा। रात में, सुबह में, दोपहर में आप जब चाहे तेल का मसाज करें, बहुत ही अच्छा आपको फ़ायदा पहुंचेगा। और जब भी आप इसको लगा रहे हैं तो तेल को ज़रूर से हल्का गुनगुना करके ही लगाइएगा, ठंडा ठंडा तेल आपको नहीं लगाना है। और कोई भी कॉटन कपड़ा सूती रखिए और एक ही कपड़ा को आप बार बार बांध सकते हैं जब आप लगा रहे हैं तो आपको फ़ायदा पहुंचेगा ज़रूर से। तो आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। अच्छा लगा होगा वीडियो तो वीडियो को लाइक फिर से याद दिला देती हूँ, वीडियो को शेयर भी कर देंगे और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से कोई नई टॉपिक के साथ। धन्यवाद।